तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जॉब कार्ड की लिस्ट निकालने का, जो सबसे सरल तरीका है। सिर्फ दो मिनट में जॉब कार्ड की लिस्ट निकाल सकते हैं। तो उसके लिए आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना है। यदि वीडियो चलेगी तो इस वीडियो के लिए मुझे एक लाइक जरूर देना। अब आपको सबसे पहले क्या करना है, किसी एक ब्राउजर को ओपन करना है। जैसा कि मैं इस वीडियो में किसी एक ब्राउजर गूगल को ओपन करता हूँ। अब आपको यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना होगा नरेगा। नरेगा लिख करके आपको सर्च पर क्लिक करना है। जैसे आप सर्च पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का एक इंटरफेस खुलकर ओपन होता है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जो नरेगा लिखा हुआ है इस पर क्लिक न करके आपको ग्राम पंचायत पर क्लिक करना है। जैसे आप ग्राम पंचायत पर क्लिक कर लेंगे तो आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस खुलकर ओपन होता है, डाटा एंट्री जनरेटेड रिपोर्ट। तो अब आपको सेकंड वाले लिंक पर क्लिक करना है, जनरेटेड रिपोर्ट, ठीक है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने अपना स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। अब आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। अब आपको अपना फाइनेंशियल ईयर यानी कि जिस ईयर का आपको जॉब कार्ड की लिस्ट निकालनी है उसे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद में आपको अपना ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको अपनी ग्राम पंचायत को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद में आपको प्रोसेस पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसेस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो अपने ग्राम पंचायत की जो रिपोर्ट है वो खुलकर ओपन होती है। अब आपको क्या करना है, जॉब कार्ड और रजिस्ट्रेशन इस पर आना है और इस पर आने के बाद में आपको चौथे नंबर पर जो जॉब कार्ड लिखा हुआ है इस पर क्लिक करना है। जॉब कार्ड पर क्लिक करना है, क्लिक कर लेना है। अब आपको अपने ग्राम पंचायत, जिस ग्राम पंचायत को आपने सेलेक्ट किया है उस ग्राम पंचायत से रिलेटिव जितने भी जॉब कार्ड की लिस्ट है वो खुलकर ओपन हो जाती है। अब आपको अपने जॉब कार्ड के नंबर के हिसाब से आपको सेलेक्ट करना है और अपना जॉब कार्ड की लिस्ट निकालनी। जैसे कि मैं मान लो कि मैं एक हज़ार पाँच, मेरे एक हज़ार पाँच जॉब कार्ड नंबर है, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने अपनी जॉब कार्ड की लिस्ट निकल कर ओपन हो जाती है। तो इस तरह आप सिर्फ दो मिनट में अपने मोबाइल से या अपने पीसी से जॉब कार्ड की लिस्ट निकाल सकते हैं। तो please like and subscribe my YouTube channel. जय हिंद, जय भारत।